हेलो एवरीबॉडी, तो Gadgets Therapy के नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों मैं हूं धर्मेश और आज के इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करने वाले हैं OnePlus bullets wireless Z bass edition का, और ये है रिवर रेड कलर। और एक रिक्वेस्ट है आप सब लोगों से, हमारी चैनल पे 99.6% लोग वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो ये 2000 रुपये में मिलने वाला वन प्लस की तरफ से आने वाला OnePlus bullet Z wireless bass edition है। तो हम लोग देखेंगे कि इसे परचेस करना सही होगा या नहीं होगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की। तो इस नेक बैंड का वेट है सिर्फ 25.5 ग्राम और जो कि काफ़ी लाइट वेट है, और इसको पहनने के बाद आप भूल जाएंगे कि आपने इसे पहना भी है और ये काफ़ी कंफर्टेबल है, ज़रा सा भी डिस्कम्फर्ट पहनने में नहीं होता है। और उसके बाद जो यहाँ पे हम लोग को दोनों की साइड में बटन्स देखने को मिलते हैं और ये पूरी तरह से प्लास्टिक से बने हुए हैं। और यहाँ पे हम लोग को वॉल्यूम प्लस और माइनस का बटन देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है या फिर कॉल पिकअप या कट का ऑप्शन देखने को मिलता है। और उसके बाद यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है जो कि है टाइप सी। और यहाँ पे पीछे की साइड हम लोग को माइक देखने को मिलता है और यहाँ पे है एलईडी नोटिफिकेशन लाइट। और दूसरी साइड में हम लोग को वन प्लस की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। और ये जो पार्ट जो नेक में टच होता है ये काफ़ी सॉफ्ट मटेरियल है और इसे हम लोग बेंड भी कर सकते हैं और ये टूटने का बिल्कुल भी डर नहीं है। और यहाँ पे जो केबल हम लोग को देखने को मिलता है ये थोड़ा पतला केबल है। Overall OnePlus bullet Z wireless की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी हम लोग को देखने को मिलती है। और यहाँ पे ये ईयरबड्स है जो कि पूरी तरह से प्लास्टिक से बने हुए हैं और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और इसका मैग्नेट काफ़ी फास्ट है, जल्दी से कनेक्ट हो जाता है। ईयरबड्स काफ़ी कंफर्टेबल है और एक बार पहनने के बाद आप भूल जाएंगे कि आपने इसे पहना भी है और ज़रा सा भी डिस्कम्फर्ट कान पे होता नहीं है और इसे लंबे टाइम तक यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद बात करते हैं कनेक्टिविटी की। तो इस नेक बैंड की कनेक्टिविटी काफ़ी फास्ट है, कुछ भी प्रॉब्लम होता नहीं है। और जैसे ही आप इसे निकाल के मैग्नेट को कनेक्ट करेंगे, आपका जो भी चीज़ मोबाइल पे चल रही है वो पॉज हो जाएगा और ये डिसकनेक्ट हो जाएगा मोबाइल से। और जैसे ही इसको आप मैग्नेट को निकाल के पहनेंगे, वापस से ये bluetooth कनेक्ट हो जाता है और आपकी चीज़ें प्ले होना शुरू हो जाती है। उसके बाद बात करते हैं साउंड क्वालिटी। साउंड क्वालिटी हम लोग को पिछले जनरेशन से काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। हाई, मिड और लो सबके सब काफ़ी बेटर देखने को मिलते हैं। और ये स्पेशली बेस एडिशन है और बेस का जो आउटपुट है वो काफ़ी प्रीमियम देखने को मिलता है, हेवी बेस देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो आपको सुनाई दे रहा होगा वो माइक से रिकॉर्ड किया हुआ है।
मैं तकता रहा तुझे चुप रह कर, तुझे चुप रह कर मैं तकता रहा, होठों के किनारे से तुमने खुद से कहा फिर मेरी जान मेरी जान।
और जो एक्चुअल साउंड यहाँ पे सुनाई देता है उससे कम साउंड आपको सुनाई देगा, लेकिन एक्चुअल साउंड काफ़ी ज़्यादा बेटर हम लोगों को सुनने को मिलता है इस माइक से जो रिकॉर्ड किया हुआ है उससे ज़्यादा। उसके बाद बैटरी की बात करें तो अगर फुल वॉल्यूम में आप सुनते हैं तो तेरह घंटे तक मैक्सिमम बैटरी चलती है और वॉल्यूम अगर कम है तो तेरह घंटे से ज़्यादा तक भी चलती है। अगर आप वन प्लस का फास्ट चार्जर यूज़ करते हैं तो 10 मिनट का चार्जिंग करने के बाद ये 10 घंटे तक चलता है। और नॉइज़ कैंसलेशन की बात करें तो नॉइज़ कैंसलेशन का आउटपुट भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इंडोर में आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी देखने को मिलती है, लेकिन आउटडोर में कभी-कभी प्रॉब्लम होता है तो कभी-कभी लगता है कि नॉइज़ कैंसलेशन काम नहीं कर रहा है। और यहाँ पे लेटेंसी हम लोग को हंड्रेड एम एस की देखने को मिलती है, लेकिन अगर आप वन प्लस के मोबाइल के साथ यूज़ करते हैं तो उसके साथ लेटेंसी और थोड़ी कम हो जाती है, मतलब कि रिस्पॉन्स है वो थोड़ा फास्ट देखने को मिलेगा। और अब देखते हैं प्रोज और कॉन्स। तो यहाँ पे प्रोज में देखेंगे तो हेवी बेस देखने को मिलता है और जैसे ही आप मैग्नेट को कनेक्ट करते हैं या फिर मैग्नेट को डिसकनेक्ट करते हैं, आपका जो भी चीज़ चल रही है वो प्ले हो जाती है या फिर स्टॉप हो जाती है। इसकी वजह से काफ़ी बैटरी सेव हो जाती है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, नॉइज़ कैंसलेशन काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और कनेक्टिविटी काफ़ी ईजी और फास्ट है। और ये 2000 की प्राइस में मिलने वाला काफ़ी अच्छा नेक बैंड है। और कॉन्स देखेंगे तो हम लोग को केस देखने को नहीं मिलता है। उसके बाद ड्यूल पेयर का ऑप्शन हम लोग को नहीं देखने को मिलता है, जो कि एक ड्रॉबैक है। और जो रेगुलर एडिशन है उससे हम लोग को तीन घंटे के आसपास की बैटरी कम देखने को मिलती है और कभी-कभी नॉइज़ कैंसलेशन काम नहीं करता है, मतलब कि कम देखने को मिलता है। तो जितने लोग हेवी बेस लवर्स हैं उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा नेक बैंड है, लेकिन जिन लोगों के पास नॉर्मल वाला एडिशन है उन लोग इस वाले नेक बैंड को परचेस करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि इतना कुछ मेजर डिफरेंस है नहीं और अपने पैसे वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो लोग बेस एडिशन को खरीदना चाहते हैं इस नेक बैंड को ज़रूर से खरीद सकते हैं और ये काफ़ी अच्छा नेक बैंड होगा दो हज़ार रुपये की प्राइस में। तो दोस्तों आज का वीडियो यहाँ तक ही था। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को सपोर्ट करने के लिए। और जैसे ही मैंने बताया कि 99.6% लोग वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नए और एक्साइटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और प्लीज़ अपना ध्यान रखिए।